जय श्री राम मित्रों, वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप जी की जन्म जयंती के इस अवसर पर मैं आज महाराणा प्रताप चौक को घोड़ा चौक कहने वालों के लिए दो शब्द कहना चाहता हूँ। पहली बात तो ये जान लो कि वो कोई सामान्य घोड़ा नहीं था। रणबीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था। राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार उड़ जाता था। राणा की पुतली फिरती थी तब तक चेतक मुड़ जाता था। तो ये दोस्तों कोई सामान्य घोड़ा नहीं है, ये वो चेतक है जिसने इतिहास में अपने आप को अमर कर लिया है। और दूसरी बात, क्या तुम्हें चेतक पर बैठा हुआ सात साढ़े सात फुट का तुम्हारा बाप नजर नहीं आता जो तुम उसे घोड़ा चौक कह देते हो? अपने पूर्वजों का सम्मान करना सीखो, तभी ये दुनिया तुम्हें सम्मान देगी। सभी सनातनी और भारतीय भाइयों को महाराणा प्रताप जी की जन्म जयंती की बहुत सारी शुभकामनाएं। जय जय श्री राम मित्रों।